तो अब बात करते हैं हम वैलेंसी फैक्टर, जिसको आप कुछ भी नाम दें, वैलेंसी फैक्टर, जिसको आप वैलेंसी फैक्टर बोल दो, एन फैक्टर बोल दो, एक्स फैक्टर बोल दो, कुछ भी बोल दो। मीनिंग मेरा ये है, कैसे मैं ये सोचता हूँ ध्यान से सुनिएगा। तो दो तरह से रेडॉक्स रिएक्शन में कैसे हम बात करेंगे। फर्स्ट, ये सबके लिए डिफाइन होता है, रेडॉक्स हो या नॉन रेडॉक्स हो, पहले तो दिमाग में ये बिठा के चलना, एन फैक्टर, ठीक है। दूसरा, ये कभी जीरो नहीं होगा। तीसरा, ये रिएक्शन के लिए भी डिफाइन होता है और ये कंपाउंड के लिए भी होता है, मॉलिक्यूल के लिए भी होता है। तो मैं पहले बात करता हूं किसके लिए, मॉलिक्यूल के लिए, फिर रिएक्शन के लिए बात करूंगा। आपको मैंने पहले भी बताया किसी अन्य चैप्टर में, लेकिन एक बार और हम बात करते हैं एन फैक्टर कैसे देखते हैं। मेरे लिए तो एन फैक्टर ये होता है समेशंस किसी भी मॉलिक्यूल के अंदर, अब जो एलिमेंट है, change of oxidation number, change of oxidation number, atom की जो ऑक्सीडेशन नंबर चेंज हो रही है वो मल्टीप्लाई बाय एटॉमिसिटी। क्या लिख सकते हैं हम, एटॉमिसिटी, यानी change of oxidation number multiply by atomicity, ये हमारे लिए होगा। अगर एक ही एटम का हो रहा है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, फिर तो कोई ज्यादा दिमाग लगाना ही नहीं है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपके साथ हूं, के एम एन ओ फोर की बात मैं कर रहा हूं, ठीक है। K M N O four strong acid में या एसिड, वीक एसिड में भी एम एन प्लस टू में चेंज होता है। दूसरा, न्यूट्रल हो या फिर वीक बेस हो, डब्ल्यू बी का मतलब वीक बेसिक मीडियम, तो ये एम एन प्लस फोर में चेंज होता है। और स्ट्रॉन्ग बेसिक मीडियम हो तो एम एन प्लस सिक्स में चेंज होता है। के का कुछ भी नहीं होता, ओ का कुछ भी नहीं होता, के के प्लस ही रहेगा, ओ ओ माइनस ही रहेगा। तो बताओ यहां एन फैक्टर क्या रहेगा इस प्रोसेस में, कितना रहेगा, फाइव मल्टीप्लाई बाय वन। यहां क्या रहेगा N factor, N factor three multiply by one three. और यहां क्या रहेगा एन फैक्टर, One multiply by one one, क्योंकि एटॉमिसिटी एम एन की क्या है, वन है। बोलो यस और नो। दूसरी तरफ K two C R two O seven देखें, जो कि एसिडिक मीडियम में ही रिएक्ट कर पाता है और सी आर प्लस थ्री में चेंज होता है, प्लस सिक्स प्लस थ्री में। तो एन फैक्टर कैसे निकालोगे आप? Six minus three, three multiply by atomicity कितनी है, टू, सिक्स। बाकी के साथ तो चेंजेस हो ही नहीं रहा। बोलो हो रहा है क्या? नहीं। एक और एग्जांपल हम बात करते हैं, एक और एग्जांपल जो आपको समझा देगा अच्छे से। मैंने लिया K four F E C N six, ठीक है, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, लाइक के एम एन ओ फोर है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर हम बात करें तो एफ ई चेंज हो जाएगा F E plus three, C change हो जाएगा सी ओ टू, एन चेंज हो जाएगा एन टू ओ फाइव। तो आप बताइए इसका एन फैक्टर कितना होगा, कंपाउंड का एन फैक्टर कितना होगा? आपका फॉर्मूला तैयार है, ये वाला तैयार है, ठीक है, लगाते जाओ। के तो के प्लस में ही रहेगा, तो के प्लस के साथ तो कुछ भी नहीं हो रहा। आयरन को देखो, आयरन क्या चेंज हो रहा है, प्लस, यहां पर क्या था, प्लस टू से प्लस थ्री, कितना है वन, और एटॉमिसिटी कितनी है वन, पूरे मॉलिक्यूल में वन है। प्लस कार्बन का ऑक्सीडेशन नंबर कितना होता है सी एन माइनस में, प्लस टू, अभी थोड़ी देर पहले अपन ने निकाला, प्लस टू से किसमें पहुंच गया, प्लस फोर, सी ओ टू में, प्लस टू से प्लस फोर में कितना चेंज हुआ, दो, एटॉमिसिटी कितनी है सिक्स। बाहर से देख लो, पूरे मॉलिक्यूल में देखना है, अगर यहां बाहर कहीं थ्री दिखता ना तो एटॉमिसिटी मेरे लिए उसके लिए कितनी हो जाती है एटीन। चमक रहा है थोड़ा थोड़ा दिमाग में, ठीक है। नाइट्रोजन को देखो, नाइट्रोजन कितना है माइनस थ्री, और यहां कितना है plus five, N two O five है, कितना चेंज हुआ आठ, एटॉमिसिटी कितनी है सिक्स, तो one plus twelve plus forty eight कितना हुआ सिक्सटी वन। लॉक कर दूं मैं, चेक करो कोई गड़बड़ तो नहीं है, करें इसको। देखो एक और एग्जांपल, ये है H two C two O four, KMnO4 या स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट में ये क्या बन जाएगा, CO2, H2 तो वही H2O में रहेगा, O, O माइनस टू में ही रहेगा। तो बताओ यहाँ पर कितने एलिमेंट का क्या हुआ है, ये प्लस वन, ये भी प्लस वन, ये माइनस टू, ये भी माइनस टू, कार्बन प्लस क्या है यहाँ पर, चार दो आठ और दो तीन, दो गए छह, है ना, सही है। और यहाँ पर कितने हो गया कार्बन, प्लस फोर। तो मेरे लिए एन फैक्टर क्या होगा इस कंपाउंड का, जल्दी बोलो, एन फैक्टर कितना होगा, three minus one, difference one multiply by two, two होगा, बोलो यस और नो। और इसके लिए कितना होगा N factor, four minus three, one multiply by one, one, सही है। एन फैक्टर किसके लिए डिफाइन किया जा रहा है यहाँ पर, कंपाउंड के लिए। यहाँ एटॉमिसिटी दो है, यहाँ पर एक है, अगर सेम होती तो सेम आ जाता, नहीं है तो नहीं आएगा। कोई दिक्कत है चमकने में, अच्छे से समझ में आ रहा है? ऑक्सीजन माइनस टू उससे कोई मतलब ही नहीं है, ऑक्सीजन का थोड़ा ना चेंज हो रहा है ऑक्सीडेशन नंबर। अगर माइनस टू की जगह या माइनस वन होता तो मैं इसका भी समेशन में लेता। हुआ क्या कोई चेंज ऑक्सीजन में? नहीं। तो जिसका हो रहा है उससे पकड़ने की कोशिश करो। तो आप ये बताएँ कि क्या एन फैक्टर निकालने में दिक्कत हुई इसमें? नहीं है। अगर यही Fe C2O4 होता और Fe प्लस थ्री और CO2 बन चुका होता और H2O बन चुका होता, कुछ इस तरह से होता, तो बताओ इसका एन फैक्टर कितना होता? तो दिमाग में रखना कि किस किस के साथ क्या क्या हो रहा है। चालू हो जाओ, प्लस टू से प्लस थ्री हुआ, हाँ, प्लस थ्री से प्लस फोर हुआ, वन इंटू टू, इसका बताओ। एन फैक्टर हमेशा मैग्नीट्यूड क्वांटिटी होती है, थ्री से फोर हो या फोर से थ्री हो, डिफरेंस हमेशा क्या लिया जाएगा, वन। डिफरेंस का मैग्नीट्यूड लिया जा रहा है। वहाँ जब अपने फॉर्मूला लिखा था वहाँ मैग्नीट्यूड साइन लगा देना, भले आपको दिक्कत आ रही हो तो। और इसका एन फैक्टर कितना होगा, बाय डिफॉल्ट वन ही है एटॉमिसिटी। अच्छे समझ में आ रहा है? तो आप मुझे बताओ ये क्या है, ऑक्सैलिक एसिड, और ये क्या है, फेरस ऑक्सलेट। फेरस ऑक्सलेट का एन फैक्टर कितना दिख रहा है आपको, थ्री, और ऑक्सैलिक एसिड का टू, क्योंकि ऑक्सैलिक एसिड में सिर्फ कार्बन का ऑक्सीडेशन होता है, जबकि फेरस ऑक्सलेट में आयरन का भी है और कार्बन का भी। और अगर गलती से ये ऐसा होता FeC2O4 ये दे देता गलती से, क्या मैं तो जानबूझ के दे रहा हूं। अब बताओ इसका ऑक्सीडेशन, तो इसका एन फैक्टर क्या होता है, सिर्फ इसका बताइए आप। देखो इसके ऊपर माइनस टू यहां आ गया, Fe पे क्या चार्ज आएगा, प्लस थ्री, तो क्या इसका चेंज हुआ प्लस थ्री से प्लस थ्री? नहीं हुआ, सिर्फ कार्बन का हुआ है। कार्बन का क्या चेंज हुआ है यहां पर, माइनस टू से, सॉरी प्लस टू से प्लस फोर, कार्बन का तो प्लस टू ही है। ऑक्सिलेट आयन में कार्बन का प्लस टू होता है। निकालने में दिक्कत आ रही है क्या? तो बस कितना डिफरेंस हुआ, प्लस फोर प्लस टू, कितने का डिफरेंस है, टू, और एटॉमिसिटी कितनी है, सिक्स, बारह। पकड़ लिया आपने। आप ऑक्सिलेट में यहीं से भी निकाल सकते हो, C two O four minus, ये जो कार्बन का है वो सब में सही में ही चलेगा। ऑक्सिलेट आयन में यहां पर प्लस थ्री है तो यहां पर भी प्लस थ्री रहेगा, वहां पर भी प्लस थ्री रहेगा। नर्मदा कोई दिक्कत आ रही है बेटा? आ रही है तो बोलो मेरे को खुल के। यहां देखो मैं ना इस जगह C two O four minus two ले लेता हूं, है यही चार तो यही है। मान लो कार्बन का कितना है एक्स, तो कितना हुआ two x minus two, oxygen का तो फिक्स है minus two, is equal to zero नहीं लगा के इस बार क्या लिखूंगा माइनस टू। अब बताओ ये आठ उधर गया प्लस सिक्स, तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, थ्री आएगी, गलती हो रही है। तो यहां पर भी कितना आएगा थ्री, और मेरे से गलती इसलिए क्योंकि यहां पर भी थ्री, यहां पर भी थ्री, यहां पर भी थ्री लिखना था, ठीक है ना। तो डिफरेंस कितना आएगा वन, और यहां क्या आएगा सिक्स। अब सही है, मैं आपको यही पूछना चाह रहा था, ध्यान दीजिए। देखो हमने बहुत आसानी से एन फैक्टर या वैलेंसी फैक्टर बताना सीखा है, किसके लिए, कंपाउंड के लिए। लेकिन एक और दिक्कत है कि अगर हम बात करते हैं एन फैक्टर या valency factor in intra reactions, intra redox reactions, कैसे निकालेंगे? इंट्रा रेडॉक्स रिएक्शन जैसे मैंने निकाल दिया PCl5 डिकम्पोज हो रहा है PCl3 प्लस Cl2, अब कैसे निकालेंगे? तो हमें यहां पर फिर वो जो समेशन रूल नहीं लगेगा क्योंकि एक का ऑक्सीडेशन हो रहा है एक का रिडक्शन हो रहा है। क्या करेंगे अपन, किसी एक से निकाल लेते हैं। जैसे ये प्लस फाइव है, यहाँ पर क्या है प्लस थ्री, बस इसी से निकाल लो, फिर Cl से मत निकालो, एक से निकाल लो, किसी भी एक से। और जनरली मैं केटायन से निकालता हूँ, आसानी रहती है। तो कितना हुआ प्लस फाइव है यहाँ पर प्लस थ्री, तो एन फैक्टर कितना हो जाएगा टू।
तो इंट्रा में किसी एक से निकाल लो बस, सीएल से निकालोगे तो भी तो दिक्कत मेरे को यहाँ ये हो रही है, पाँच क्लोरीन है लेकिन दो ही क्लोरीन है ऐसी जो माइनस वन से जीरो में आ रही है, तो वो दो क्लोरीन का ही लेना पड़ेगा फिर आपको। एटोमिसिटी पाँच नहीं लेके कितनी लेनी पड़ेगी, दो। सही है। आप एन एच थ्री से देख लो, N two plus thrice H two, जो भी है, बैलेंसिंग कोएफिशिएंट की जरूरत तो है नहीं मेरे को, क्या जरूरत पड़ती है क्या एन फैक्टर निकालने में, नहीं। माइनस तीन से जीरो, तो बताओ इसका एन फैक्टर कितना होगा, ये ऑक्सीडेशन है, इसका कितना होगा एन फैक्टर, माइनस थ्री से जीरो कितना होगा, थ्री। इसका कितना होगा, जीरो से minus three, three multiply by two, six. इसका कितना हो जाएगा एन फैक्टर, जीरो से माइनस वन या plus one, plus one, zero से plus one, one multiply by two, तो इसका टू। बोलो हाँ या ना। तो ये आप निकाल सकते हो। तो इंट्रा में कैसे निकालोगे, किसी एक एलिमेंट से निकाल लो। आपको हाइड्रोजन पसंद होता, हाइड्रोजन से भी निकालते तो भी थ्री आता, कोई डाउट नहीं है, कोई ज्यादा दिक्कत नहीं है। Next, N factor in disproportional reaction. यहां एन फैक्टर निकालना थोड़ा सा टफ है। कैसे हम सोचते हैं disproportional reaction, N factor in disproportional reactions. यहां एन फैक्टर निकला जाएगा, एन फैक्टर ऑक्सीडेशंस दोनों निकालने पड़ेंगे, multiply by N factor reductions upon N factor oxidations plus N factor reduction. यानी कहीं ना कहीं हम यहाँ एवरेज वैल्यू निकाल रहे हैं, क्योंकि दोनों काम एक साथ हो रहे हैं जो आज से पहले कहीं नहीं, नहीं आपको देखने को मिल रहे थे। सही है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास P4 है जो कि PH3 में चेंज हो रहा है, प्लस H3PO3 में चेंज हो रहा है, तो यहाँ जीरो, यहाँ पर प्लस थ्री या माइनस थ्री, माइनस थ्री और यहाँ पर प्लस थ्री, बिल्कुल सही है। तो बताओ यहाँ एन फैक्टर कितना आएगा इस जगह, सिर्फ इस जगह जीरो से थ्री कितना डिफरेंस है, थ्री का, तो कितना हो जाएगा चार तीन बारह। और अगर ये होता तो कितना होता एन फैक्टर, वही बारह। बस अंतर ये कि एक जगह बढ़ रहा है, एक जगह कम हो रहा है, एक जगह ऑक्सीडेशन। तो बताओ नेट एन फैक्टर कितना होता है इस जगह, twelve multiply by twelve upon twelve plus twelve. मुझे ये वैल्यू सिक्स बाय वन दिख रही है, सिक्स आंसर आता, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। फ्रैक्शनल भी हो सकता था, सही है। अच्छा ये एक एग्जांपल है जो डिस्प्रोपोर्शनल है, और P4 का कितना है दिस। PH3 में ऐसा कोई डिस्प्रोपोर्शनल नहीं है, इसका एन फैक्टर तो थ्री दिख ही रहा है, और इसका कितना दिख रहा है, इसका भी थ्री है, दिख रहा है आपको थ्री, इन दोनों का थ्री थ्री है, लेकिन इसका कितना है सिक्स।
पकड़ लिया आपने मेरी बात? आगे चले। चलो एक और एग्जांपल आप करके दिखाओ मेरे को। H two O two जो कि H two O plus half O two में चेंज हो रहा है, माइनस ऑक्सीजन का कितना होता है एच टू ओ टू में, minus one, minus two, zero. तो माइनस वन से माइनस टू कितना डिफरेंस आया? वन, लेकिन एटॉमिसिटी कितनी है? टू, तो वन मल्टीप्लाई बाय टू कितना होता है? टू। माइनस वन से zero again two, N factor two बन जाएगा। तो दोनों ही जगह टू आ रहा है। क्लियर है कंसेप्ट? एक बार और चेक करो। एक और एग्जांपल देखते हैं, zero minus one plus three, disproportional है, हम कैसे निकालेंगे? एन फैक्टर कितना होगा? ये कहलाएगा रिडक्शंस का, कितना होगा? वन इंटू टू टू, श्योर। और यहां क्या कहलाएगा? एन फैक्टर ऑक्सीडेशंस, मेरे ख्याल से जीरो से plus three, three into two six, तो six multiply by two upon six plus two, छह दो बारह और आठ, फोर बाय नहीं थ्री बाय टू, यही आंसर आ रहा है आपका। ये है इसका एन फैक्टर सी एल टू का। सही है, अच्छे समझ में आ गया। तो आपने क्या पढ़ा? इंटर इंट्रा डिस्प्रपोर्शनल। अब बात करते हैं N factor in non redox reactions. N factor in non redox reactions, non redox reactions. भाई कोई रिएक्शन है जो नॉन रेडॉक्स है, जिसमें कोई रिडक्शन ऑक्सीडेशन ही नहीं हुआ है, जैसे एसिड बेस या पीपीटी या आयन एक्सचेंज मेथड जो भी हुआ है, फलाना ढीकड़ा, हम कैसे करते हैं देखते हैं। मेरे लिए तो यहाँ एन फैक्टर यही है, चार्ज ट्रांसफर ही हो गया total. N factor is equal to charge transfer, क्योंकि ये ऑलवेज पॉजिटिव होता है, इसका मतलब मैग्नीट्यूड ले लो। फॉर एग्जाम्पल आज हम बात करते हैं जैसे NaOH plus HCl, NaCl plus H2O, यहां से यहां गए, कितना ट्रांसफर हुआ है? OH गया है, उसकी जगह Cl आया, लेकिन कितने यूनिट ट्रांसफर हुआ है? माइनस वन से दूसरा आ गया ऑब्वियसली, तो क्या हुआ, कितना OH दिया है इसने? एक, तो एन फैक्टर कितना हो गया? वन, सभी का वन होगा। तो ये एसिड बेस रिएक्शन हो गई। फॉर एग्जाम्पल ये सी डबल ओ एच है और यहां पर भी सी डबल ओ एच है, इसने एन ओ एच के साथ रिएक्शन करी तीन तरह से।
C double O N A plus, C double O H, एक और लगा दो, C double O H, C double O N A plus, C double O N A plus और सी डबल ओ एच, एक बार तीनों निकाल दो। बताओ यहां एन फैक्टर कितना बनेगा? एक, क्योंकि एक ही एच दिया है। यहां दो, दो यूनिट ट्रांसफर हुई है एच की, और यहां तो ये ट्रांस, चार्ज ट्रांसफर हो गया। ठीक है, बोलो यस और नो। तो हम ऐसे बोल सकते हैं चार्ज ट्रांसफर। लेकिन अगर NaOH एक्सेस में है तो यही होगा, क्यों? क्योंकि तीनों ही H, इन तीनों ने, बाकियों ने क्या गुनाह किया है जो उनको नहीं लेगा। तो बाय डिफॉल्ट अगर आप इससे इसका पूछा जाए बिना रिएक्शन दिए कि इसका एन फैक्टर कितना होगा, तो आप बाय डिफॉल्ट तो आंसर क्या दोगे? थ्री। बोलो यस और नो। जैसे एग्जांपल है एच थ्री पी ओ फोर का एन फैक्टर बाय डिफॉल्ट पूछा जाएगा तो कितना आएगा आंसर? बोलो जल्दी से, थ्री। एच थ्री पी ओ थ्री का एन फैक्टर बाय डिफॉल्ट पूछा जाएगा तो कितना आएगा? पी ओ थ्री टू, क्योंकि कितना ही सामने स्ट्रॉन्ग बेस क्यों नहीं हो, ये दे ही दो सकता है। देखो आप, ये हाइड्रोजन निकलेगा ही नहीं, तो NaOH कितना ही डाल दो आप, कितना ही एक्सेस में डाल दो, इसका एन फैक्टर हमेशा कितना आएगा? दो, जबकि इसके अंदर कितना आएगा? थ्री। समझ में आ गई बात? तो इसके लिए भी आपको बहुत ज्यादा अच्छे एग्जाम्पल के लिए आपको स्ट्रक्चर मालूम होनी चाहिए। मैं एक और कंसेप्ट आपसे डिस्कस कर रहा था, एन फैक्टर कंपाउंड भी होता है, एन फैक्टर रिएक्शन भी होता है। तो आप एक बार समझे मेरी बात, एन फैक्टर फॉर कंपाउंड, हम अभी तक कंपाउंड के बारे में पढ़ रहे थे, और N factor for reactions. N factor compound कैसे निकालते हैं वो तो हमने पूरा डिस्कशन कर ही लिया, तो वो तो आपने कर ही लिया कि एन फैक्टर कैसे करते हो, summations, change of oxidation number, oxidation number, और ये हमेशा मैग्नीट्यूड में मल्टीप्लाई बाय एटॉमिसिटी, ये आप पढ़ चुके हो। यहां एन फैक्टर ऑफ रिएक्शन आपको सिर्फ डिफाइन होगा बैलेंस रिएक्शन में। तो एन फैक्टर ऑफ रिएक्शन कैसे निकालेंगे? इसको निकालने के लिए कोई भी एन फैक्टर ऑफ कंपाउंड पकड़ लो, कोई भी, मल्टीप्लाई बाय उसका स्टोइचियोमेट्रिक कोएफिशिएंट लेना पड़ेगा।
कोफिशिएंट यानी आप रिएक्शन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे पूरी रिएक्शन को, तो ये भी चेंज हो जाएगा क्योंकि स्टोइचियोमेट्रिक कोफिशिएंट चेंज हो जाता है। समझ रहे हैं आप मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? तो वो फर्क पड़ेगा उसका। जैसे एग्जाम्पल से ज्यादा अच्छा से समझ में आएगा, जैसे एन एच थ्री है, N two plus thrice H two, twice N H three है, N two plus three H two, यहां माइनस थ्री से जीरो हुआ, तो बताओ इसका एन फैक्टर कितना है? वन मल्टीप्लाई बाय थ्री थ्री। यहां इसका एन फैक्टर कितना है? वन मल्टीप्लाई बाय थ्री थ्री। तो रिएक्शन को टू से करो या टेन से मल्टीप्लाई करो, कंपाउंड का एन फैक्टर चेंज हुआ नहीं हुआ, लेकिन एन फैक्टर रिएक्शन का कितना हो जाएगा यहाँ पर? Three multiply by one three, N factor कितना हो जाएगा? Three multiply by two six. और अच्छी बात क्या है, आप किसी से भी निकालो सेम आंसर आएगा, चाहो तो चेक कर लो, इस, इससे चेक कर लो, N factor of reaction same आएगा, three multiply by two multiply by one six, वही आएगा। समझ में आ रहा है? एन फैक्टर ऑफ रिएक्शन की बात कर रहा हूं। तो सपोज किसी का नहीं मालूम कोफिशिएंट, इसका कोफिशिएंट नहीं मालूम था सपोज, तो क्या मालूम है? सिक्स तो मालूम है, इसका एन फैक्टर डिवाइड करके कोफिशिएंट भी निकाल सकते हो आप, उल्टा भी देख सकते हो। और किसी का नहीं मालूम, क्या नहीं मालूम? एन फैक्टर, तो ऐसे भी जा सकते हो उल्टा। कोई डाउट? तो ये रिएक्शन का एन फैक्टर है, इसकी जरूरत आपको इस चैप्टर में कहीं नहीं पड़ेगी, कहीं नहीं पड़ेगी, बस ऐसे मैंने पढ़ा दिया। इसकी जरूरत पड़ेगी आपको इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में, नर्स इक्वेशन में जो एन फैक्टर रखा जाता है वो नर्स इक्वेशन में एन फैक्टर रिएक्शन का होता है, ना कि कंपाउंड का। लिख लो।